हेलो एवरीवन, आज है 17 दिसंबर और आज इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं भारत हैवी इलेक्ट्रिकल्स लिमिटेड के बारे में, जिसको हम BHEL के नाम से भी जानते हैं। सरकारी कंपनी है, मैन्युफैक्चर सेक्टर से जुड़ी हुई एक दमदार कंपनी है ये। और वीडियो में डिस्कस भी करेंगे कि जिस प्राइस पे ये शेयर ट्रेड कर रहा है, क्या वो प्राइस खरीदारी के लिए अट्रैक्टिव है कि नहीं। तो वीडियो को शुरू करूं उससे पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज अभी इसे सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आगे भी बहुत सारे वीडियोस हैं जो आपको काफी ज्यादा हेल्प करेंगे। तो BHEL का शेयर अभी अस्सी रुपए के आसपास है। कल यहां पर हमें गिरावट जरूर देखने को मिली थी तीन परसेंट की, और हालांकि बाजार में भी कल काफी गिरावट थी। पिछले एक महीने में अगर हम देखें तो पिछले एक महीने में पंद्रह परसेंट का ग्रोथ भी है। आप देखिए सत्तर रुपए से अच्छी तेजी बनी थी, नब्बे तक गया था ये, लेकिन अब वापस टूटकर अस्सी पर आ चुका है। इवन अगर आप एक साल का ग्राफ देखोगे तो पिछले एक साल में चौंतीस से पैंतीस परसेंट का ग्रोथ भी है। शेयर इस बीच टूटकर चालीस के करीब पहुंचा था, वहां से अच्छी रफ्तार बनी थी, दो गुना हो चुका था यह शेयर, लेकिन अब वापस यहां पर एक गिरावट देखने को मिल रही, मतलब करेक्शन देखने को मिल रहा है। और बीच बीच में से करेक्शन पहले भी देखने को मिले हैं। अगर आप नजर करो तो एक अच्छी रफ्तार बनी थी, सिक्सटी फोर तक गया, लेकिन टूटकर वापस ये पचपन पर आ गया था। फिर वापस तेजी बनी, वापस गिरावट आई, वापस तेजी बनी, अब वापस गिरावट है। और ये एक हेल्दी करेक्शन है और मेरे हिसाब से ये करेक्शन जरूरी भी है, ऐसे करेक्शन बीच बीच में आने भी चाहिए। लेकिन अगर आप पांच साल का ग्राफ देखोगे ना तो बारह परसेंट की गिरावट भी है, और मैक्सिमम ग्राफ देखोगे तब यहां पर पता चलेगा इनका मेन चार्ट कैसा होता है कि जब भी बड़ी रफ्तार आई है, बड़े करेक्शन बीच बीच में हमें देखने को मिले जरूर है, और BHEL में भी वही हुआ है। तो इस बार की जो तेजी है उस पर आंख बंद करके भरोसा तो नहीं कर सकते हैं, लेकिन ये जरूर है कि अगर ये सस्ता मिलता है, गिरावट आती है तो अच्छे खरीदारी के मौके बनेंगे। अगर आप चैनल को रेगुलर फॉलो करते हो तो जब ये शेयर आपको पचास रुपए से भी कम कीमत पर मिल रहा था, मैंने कई सारे वीडियोस बनाए थे कि हाँ खरीदने के मौके हैं। इवन उसके बाद जब तेजी भी बनी थी, मैंने कहा था कि जब तक साठ रुपए के नीचे खरीदारी कर सकते हो। अभी मैं कहूंगा कि अस्सी रुपए तो नहीं, लेकिन अगर सत्तर रुपए के आसपास आपको BHEL का शेयर मिलता है तो डेफिनेटली वहां पर एक मौके बनेंगे जरूर। लेकिन वीडियो को पूरा जरूर दिखेगा मैं यहाँ पर क्या कहने की कोशिश कर रहा हूं। BHEL में अगर हम देखें तो लार्ज कैप शेयर है ये, तीस हजार करोड़ के आसपास का इसका मार्केट कैप है। वॉल्यूम्स देखें तो दो करोड़ साठ लाख से भी ज्यादा के वॉल्यूम्स, मतलब अच्छी क्वांटिटी में शेयर ट्रेड हो रहे हैं। कंपनी अगर आप देखो ना तो इस बार प्रॉफिट में आई है, बारह करोड़ का इनको मुनाफा जरूर हुआ है, जो कि देखने में कम लगता है, लेकिन अच्छी बात है कि इससे पहले कंपनी लगातार लॉस करी थी, मतलब नुकसान में थी। रेवेन्यू देखें तो पांच हजार दो सौ करोड़ के आसपास के इनके रेवेन्यू रहे हैं, जो इससे पहले के क्वार्टर में चार हजार छह सौ सत्तर करोड़ हुआ करते थे, मतलब ग्यारह से बारह परसेंट का जो जंप आया है वो रेवेन्यू में आया है, जो कि एक अच्छी बात है। और प्रॉफिट हालांकि इससे पहले लॉस में था, लेकिन अब बारह करोड़ का प्रॉफिट है। बीच में भी अगर आप देखो तो पिछले साल भी एक अच्छा प्रॉफिट आया था एक क्वार्टर में तकरीबन नौ सौ करोड़ के आसपास का, लेकिन उसके बाद के क्वार्टर में लगातार लॉस इसने दिखा दिया। तो इस बार ये जो एक क्वार्टर में बारह करोड़ का प्रॉफिट है उस पर कितना भरोसा कर सके, ये थोड़ी सी जल्दबाजी होगी। हमें इसको लगातार ऑब्जर्व करना पड़ेगा दो तीन क्वार्टर तक कि लगातार इनके प्रॉफिट बढ़ना भी जरूरी है। BHEL में अगर आप देखो तो प्रमोटर के पास sixty three point seventeen percent की होल्डिंग नजर आती है।
एफ I के पास 4.80 परसेंट, म्यूचुअल फंड के पास 3.01 परसेंट और इंश्योरेंस कंपनी के पास 11.17 परसेंट और हर किसी ने खरीदारी करी थी। लेकिन यहाँ पर एक चीज़ याद रखिए कि तब शेयर सस्ता था, अभी तेज़ी आई है तो हो सकता है कि प्रमोटर थोड़ी सी प्रॉफिट बुकिंग भी आपको दिखाता हुआ नजर आ जाए, मतलब बड़े बड़े फंड हाउसेस। प्रमोटर यहाँ पर गवर्नमेंट है क्योंकि सरकारी कंपनी है ये, और एलआईसी के पास 10.07 परसेंट के आसपास की होल्डिंग देखने को भी मिल रही है। प्रमोटर का एक भी शेयर गिरवी नहीं है और अगर आप देखो तो 20 परसेंट का इस बार इसने डिविडेंड भी पे किया है। और सबसे बड़ी बात है कि इससे पहले के क्वार्टर्स में इसने डिविडेंड पे करना बंद कर दिया था। अगर मैं आपको यहाँ पर दिखाने की कोशिश करूँ इनकी डिविडेंड की समरी, तो आप देख सकते हैं कि 2019 में इसने डिविडेंड पे किया था, उसके बाद 20 और 21 में इसने डिविडेंड पे नहीं किया था, लेकिन 22 में दोबारा 40 पैसे का डिविडेंड पे करना शुरू कर दिया है। और आने वाले दौर में अगर कंपनी के प्रॉफिट बढ़ते हुए नजर आएंगे तो डेफिनेटली हो सकता है कि कंपनी और बड़ा डिविडेंड भी पे करना शुरू कर दे। BHEL में अगर आप कंपनी के रेवेन्यू देखो तो अब तक टूट रहे थे, तीस हजार करोड़ का रेवेन्यू सत्रह हजार करोड़ पर आ गया, लेकिन 22 में ये इक्कीस हजार करोड़ से भी ज़्यादा चला गया और 23 में अभी ये 20 से इक्कीस हजार करोड़ के आसपास रह सकता है, क्योंकि पहले क्वार्टर में 4,600 करोड़ का रेवेन्यू रहा है, दूसरे क्वार्टर में 5,150 करोड़ के आसपास का है। मतलब कुल मिलाकर इनका रेवेन्यू तकरीबन 10,000 करोड़ बनता है फाइनेंशियल ईयर 2023 के दोनों ही क्वार्टर में कुल मिलाकर। और अभी दो क्वार्टर और बचे हैं, अगर उतना भी रहा तो 20 से इक्कीस हज़ार करोड़ इनके रेवेन्यू हो सकते हैं। और अगर बात करें इनके प्रॉफिट्स की, तो प्रॉफिट हालांकि 2022 में तीन सौ चौंतीस, सॉरी, तीन सौ पचानवे करोड़ ज़रूर था, लेकिन हमें यहाँ पर यह समझना होगा कि लास्ट क्वार्टर में 912 करोड़ का मुनाफा हुआ था। इसका मतलब यह है कि इससे पहले के क्वार्टर में लगातार लॉस थे, तो यहाँ पर एक क्वार्टर के प्रॉफिट पर कितना डिपेंड करे ये थोड़ी सी जल्दबाजी होगी। एटलीस्ट एक दो क्वार्टर के और नतीजे हमें इनके ऑब्जर्व करने पड़ेंगे, तब जाके हम इसको लॉन्ग टर्म के लिए सोच भी सकते हैं। लेकिन अभी के लिए ये सिर्फ स्विंग ट्रेडिंग का मौका देगा आपको, मतलब तेजी आएगी बेचो, गिरावट आएगी खरीदारी के मौके हैं। BHEL में अभी खरीदारी का मौका नहीं है, ये कहना है टिकर टैप का, क्योंकि शेयर ओवरबोर्ड जोन में है और 65 का इसका पी है। देखो 90 से 80 पर आया, लेकिन अभी भी इसका जो पी है वो थोड़ा सा महंगा है क्योंकि सेक्टर पी 57 है। तो इसीलिए मैंने कहा था कि 70 रुपए के आसपास के लेवल का आपको वेट करना चाहिए, क्योंकि वहां पर ये अपने सेक्टर पी के साथ मैच कर जाएगा या फिर थोड़ी बहुत और नीचे नीचे चला भी जाएगा। तो वहां पर शायद हो सकते हैं कि आपको शायद थोड़ा सा सस्ता नजर, लेकिन अभी के लिए वो महंगा जरूर है। और लॉन्ग टर्म में बैंक एफडी जितना भी पैसा नहीं बना है, हालांकि सिर्फ 10% एनालिस्ट ही है जो खरीदने की यहाँ पर बात कर रहे हैं। और शेयर होल्डिंग के बारे में अगर हम देखें तो शेयर होल्डिंग में प्रमोटर के पास 63.17% की होल्डिंग है, 3.01% म्यूचुअल फंड के पास है, 11.45% डोमेस्टिक इंस्टीट्यूशन के पास है, 4.80% एफ I के पास है। और रिटेल के पास अगर हम देखें तो 14.36% की जो होल्डिंग है वो रिटेल इन्वेस्टर्स के पास देखने को मिल रही है। अदर पार्टीज के पास 3.20% की होल्डिंग है।
देखो BHEL मुझे लगता है कि कंपनी धीरे धीरे एक अच्छी पोजीशन पे जा सकती है। रीज़न ये है कि अभी हम सब जानते हैं कि मैन्युफैक्चर को लेकर अगर आप देखें तो भैया इंडिया की जो डिपेंडेंसी रही है वो चाइना के ऊपर काफ़ी ज़्यादा रही है। कई चाइनीज़ कंपनियों ने भैया मैन्युफैक्चर में मतलब इन भारत में उन्हीं की प्रोडक्ट देखने को मिलती थी जनरली। लेकिन अभी क्या हो रहा है कि अभी सरकार जो है वो कई सारे स्टेप्स ले रही है और चाइनीज़ कंपनियों से कोशिश करे कि इंडियन कंपनियों को बढ़ावा मिले और इसमें BHEL को भी आने वाले दौर में काफ़ी अच्छा बेनिफिट हो सकता है। और अगर ऐसा हुआ तो डेफिनेटली मैं मानता हूं कि BHEL एक अच्छा बेनिफिशियरी हो सकता है। चाइना को भैया पीछे छोड़ने का काम आने वाले दौर में भारत करेगा मैन्युफैक्चर में। अभी अगर इंडिया की हम बात करें तो इंडिया मैन्युफैक्चर में अभी भी काफ़ी पीछे है, लेकिन आने वाले दौर में हो सकता है कि इंडिया अपने मैन्युफैक्चर के ऊपर काफ़ी ज़्यादा फोकस करे और BHEL जो प्रोडक्ट मतलब BHEL जो सर्विसेज बनाती है, जो जो चीज़ों को मैन्युफैक्चर करती है वो कई ज़्यादा है। पावर में भी वो इस्तेमाल होती है, न्यूक्लियर में भी इस्तेमाल होती है, इवन डिफेंस में भी इस्तेमाल होती है उनकी चीज़ें। तो इनका जो कंजम्पशन है वो आने वाले दिनों में बढ़ सकता है और कहीं ना कहीं मुझे लगता है कि चीज़ें और बेहतर हो सकती है फ्यूचर में BHEL के लिए। लेकिन उसके लिए कंपनी के फंडामेंटल सुधरना ज़रूरी है, कंपनी के रेवेन्यू और प्रॉफिट में तेज़ी आना ज़रूरी है और जब वो तेज़ी वाला साइन दिख जाएगा तब हम इसको लॉन्ग टर्म के लिए कंसिडर करेंगे। अभी के लिए मैं इतना ही कहूँगा कि यहाँ पर जो भी मौके होंगे वो सिर्फ और सिर्फ स्विंग ट्रेडिंग के होंगे। नीचे खरीदो ऊपर बेचो, बस यही मौके बनेंगे। और सत्तर रुपये का रेंज पर आपकी नज़र होनी चाहिए, ना कि अस्सी रुपये पर। वीडियो को यहीं पे एंड करूंगा। पसंद आया हो तो लाइक कर, शेयर कर, चैनल वगैरह पहली बार है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें। और भारत हैवी इलेक्ट्रिकल्स लिमिटेड के बारे में आप क्या सोचते हैं वो भी आप मुझे कमेंट में लिखकर बता सकते हैं। Thank you.